Chikungunya मच्छर से फैल रही है। हमारे पास पेशेंट का रेशो बहुत बढ़ गया। तो एक बंदे को अगर वो फीवर हो गया तो वो दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकता है। इसमें बहुत जॉइंट पेन और अपना जोड़ों का दर्द, जिस्म में दर्द, ये बहुत रहता है। यंग पेशेंट होते हैं, कभी कभी स्ट्रेचर पे आते हैं जिनको कभी पहले कोई बीमारी भी नहीं है।
कराची में हर जगह कचरे और गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, जिस वजह से कराची में मच्छरों के काटने से होने वाली बीमारियां फैलती जा रही हैं।
Chikungunya मच्छर से फैल रही है, लेकिन असल में वायरल फीवर है। मच्छर में वायरस होता है, उसके चलते ये पेशेंट अगर हम अगस्त के महीने में कहें तो अगस्त के महीने में हमारे पास 10-15 पेशेंट थे मिक्स में, 15-20 मैक्सिमम। लेकिन जो सितंबर का महीना है, फर्स्ट वीक जैसे गुजरा तो हमारे पास पेशेंट का रेशो बहुत बढ़ गया। योमिया बेस पे तो 100 के करीब प्लस, 100 से प्लस ही होंगे, 110 120 रोज़ के सब मिला के, जिसमें गैस्ट्रो के, डायरिया मोशन के भी आ गए और chikungunya और इस टाइप के जो वायरल फीवर है। तो और ये सिर्फ इमरजेंसी का हमारा वो है। अगर ओपीडी में जो पेशेंट आ रहे हैं वो अलग हैं, प्राइवेट जो पेशेंट जा रहे हैं वो अलग हैं। कुछ पेशेंट ऐसे भी हैं जो अपने खुद ही पैनाडोल ले ली कि दवाई ले ली, घर पे सेल्फ मेडिकेशन कर ली, वो हमारे पास रिपोर्ट नहीं हो रहे। ये बुखार होता है, हाई ग्रेड फीवर होता है, 2-3 दिन में सही हो जाता है, कभी कभी 4-5 दिन चलता है। हाँ, जो जोड़ों का दर्द है वो कभी कभी एक हफ्ता भी रहता है, कभी कभी महीनों भी, एक महीने से ज़्यादा भी रहता है। इवन जो नॉर्मल हमारे जो यंग पेशेंट होते हैं कभी कभी वो तो हमारे व्हील चेयर पर आते हैं, स्ट्रेचर पर आते हैं, जिनको कभी पहले कोई बीमारी भी नहीं है। तो कहने का मकसद इसमें बहुत जॉइंट पेन और अपना जोड़ों का दर्द, जिस्म में दर्द, ये बहुत रहता है। ये मच्छर गंदे पानी पे भी हो सकता है, मच्छर साफ़ पानी पे भी होता है, जहाँ गंदगी है वहाँ पे ज़्यादा अफजाइश हो रही है। तो जब मच्छरों के बाद अगर मच्छर किसी को काट लेता है और एक बंदे को अगर वो फीवर हो गया, उसको किसी नॉर्मल मच्छर ने भी काटा तो वो दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकता है। इस तरीके से हर घर में कभी कभी 2-2 4-4 मरीज़ होते हैं। देखें, जैसे हम पहले कहा कि मच्छरों से फैलता है, तो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि ऐसी जगह पर जहाँ की मच्छरों की अफजाइश हो रही है, गंदा पानी है, गंद है, कचरा है, उसको अवॉइड किया जाए, उसको साफ़ सुथरा रखा जाए। इवन के घरों में हम साफ़ पानी जो है स्टोर करते हैं तो वो ढक्कन कवर रखा जाए, उस पर कवर वाला पानी हो। अच्छा, उसके बाद हम जो खाने पीने के अशिया से अगर हम देखा जाए तो पानी, बॉयल पानी इस्तेमाल होना चाहिए। KMC का ये रोल तो है ज़ाहिर है सिटी गवर्नमेंट का कि ये चीज़ें को सफाई, पानी कहीं अगर खड़ा है, जैसे बारिशों का पानी हुआ था, ये बीमारी उसके बाद ही बढ़ी है, ख़ासतौर पर गैस्ट्रो वगैरह हमारा, तो पानी कहीं जमा है, गंदा पानी जमा है, उसको ख़त्म किया जाए और जो गंदगी कहीं है तो उसको एज सुन एज पॉसिबल वहाँ से वो गंदगी हटाई जाए।
शहरियों को चाहिए कि वो एहतियाती तदाबीरों पर अमल करें। गवर्नमेंट ऑफ सिंध और KMC से गुजारिश है कि वो मच्छर मार स्प्रे करवाएं।